Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. बात करेंगे औपचारिक शिक्षा और अनौपचारिक शिक्षा की। ठीक है, B.Ed फर्स्ट सेमेस्टर में अगर आप हैं तो आपके यहाँ ये टॉपिक डेफिनेटली होंगे, जरूर होंगे, औपचारिक शिक्षा अनौपचारिक शिक्षा। हमने इससे पहले शिक्षा का अर्थ पढ़ लिया, शिक्षा की परिभाषाएं पढ़ ली, शिक्षा का संकुचित अर्थ पढ़ लिया, शिक्षा का व्यापक अर्थ पढ़ लिया, शिक्षा एक त्रिमुखी प्रक्रिया के रूप में, शिक्षा एक द्विमुखी प्रक्रिया के रूप में, ये हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। आज हम बात करेंगे औपचारिक शिक्षा और अनौपचारिक शिक्षा को, शिक्षा की। इसको हम बेहतरीन तरीके से उदाहरण के माध्यम से, पिक्चर्स के माध्यम से बहुत ही आसान भाषा में समझ पाएंगे। आज के बाद आपको कभी भी दोबारा फॉर्मल एजुकेशन, इनफॉर्मल एजुकेशन को पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अगर आप B.Ed फर्स्ट सेमेस्टर में तो आपके यहाँ पेपर फर्स्ट होगा शिक्षा के दार्शनिक परिप्रेक्ष्य, या दूसरा नाम होगा शिक्षा के दार्शनिक एवं समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य। ठीक है, तो इस तरीके से देखिए फॉर्मल एजुकेशन, जो औपचारिक शिक्षा है इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, फॉर्मल एजुकेशन कहते हैं। जिस प्रकार से आपने शिक्षा का संकुचित अर्थ और शिक्षा का व्यापक अर्थ पढ़ा था, ठीक वही चीज यहां पे भी बताई गई है औपचारिक शिक्षा में और अनौपचारिक शिक्षा में। देखिए, औपचारिक शिक्षा से अर्थ है कि इस प्रकार की शिक्षा विद्यार्थियों को विद्यालय में शिक्षकों के द्वारा एक निश्चित योजना और पाठ्यक्रम के अंतर्गत दी जाती है। डियर फ्रेंड, जो औपचारिक शिक्षा होती है वह विद्यार्थियों को कहां से मिलती है? वह विद्यालय से मिलती है। किसके माध्यम से मिलती है? टीचर्स के माध्यम से मिलती है। और उसकी एक निश्चित योजना होती है, पूरा प्लान तैयार किया जाता है कि किस पीरियड में क्या पढ़ाना है, कौन सा पीरियड कितने समय का होगा, है ना, उसमें सब कुछ निश्चित होता है और सिलेबस के अकॉर्डिंग शिक्षा दी जाती है। जो भी आपका सिलेबस है, जो भी पाठ्यक्रम है, उसी के अनुसार आपको पढ़ाया जाता है। जो चीज आपके, मान लीजिए कोई ऐसा चैप्टर जो आपके सिलेबस में है, किताब में है, लेकिन अगर वो सॉरी सिलेबस में नहीं है तो उसको छोड़ दिया जाता है। आपके B.Ed में जो बुक्स हैं उसमें बहुत सारे ऐसे चैप्टर्स होते हैं जो आपके सिलेबस में नहीं होते, तो हम उसको छोड़ देते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे पाठ्यक्रम के अकॉर्डिंग ही हम क्या करेंगे, स्टडी करेंगे, पढ़ेंगे। इस प्रकार के शिक्षण की योजना पहले से ही बना दी जाती है। जो औपचारिक शिक्षा है इसका जो भी प्लान है वो पहले से तैयार कर लिया जाता है तथा इसका उद्देश्य भी निश्चित कर दिया जाता है। और उसका एक निश्चित उद्देश्य होता है कि आखिर ये जो शिक्षा दी जा रही है इसका उद्देश्य क्या है। जैसे अगर आप डॉक्टर बनना चाहते हैं तो उसका पूरा सिलेबस अलग होगा, इंजीनियर बनना चाहते हैं उसका सिलेबस अलग होगा, क्योंकि उस, उस सिलेबस को तैयार करने का एक उद्देश्य है बच्चे को इंजीनियर बनाना, बच्चे को डॉक्टर बनाना। या अगर आप एलएलबी एलएलएम कर रहे हैं तो उस सिलेबस का एक निश्चित उद्देश्य होता है कि आपको क्या करना है, एडवोकेट बनाना है, तो उसका एक निश्चित उद्देश्य भी जो है फिक्स कर दिया जाता है कि इसका उद्देश्य क्या होगा। इस प्रकार की शिक्षा को विद्यार्थी भी जानते बूझते प्राप्त करते हैं, यानी कि जानने में और प्रत्यक्ष रूप से इसको प्राप्त करते हैं। औपचारिक शिक्षा में विद्यार्थी को निश्चित समय पर नियमित रूप से ज्ञान प्रदान किया जाता है। भाई एक निश्चित समय होता है कि नौ बजे स्कूल जाओगे और दो बजे छुट्टी होगी, इससे पहले तुम नहीं जा सकते या इससे के बाद नहीं जा सकते। ये एक निश्चित समय होता है, एक निश्चित रूप से ज्ञान प्रदान किया जाता है। आपकी शिक्षण विधियां फिक्स होती हैं, आपका सिलेबस फिक्स होता है, आपका समय फिक्स होता है, आपके पीरियड फिक्स होते हैं, एवरीथिंग क्या होता है, सब कुछ फिक्स होता है इसमें। इस प्रकार की शिक्षा का प्रमुख साधन और केंद्र विद्यालय होते हैं। कुल मिलाकर के जो औपचारिक शिक्षा है वह हमें विद्यालय से मिलती है, विद्यालय में दी जाने वाली शिक्षा औपचारिक शिक्षा कहलाती है। परंतु विद्यालय के साथ साथ पुस्तकालय, प्रयोगशाला, अजायब घर, पुस्तकें आदि अन्य साधन होते हैं जिनसे विद्यार्थी ज्ञान अर्जन करता है और यहाँ से ज्ञान अर्जित किया गया ज्ञान भी हमारा औपचारिक शिक्षा के अंतर्गत आता है। ठीक है, ऐसा नहीं कि सिर्फ विद्यालय, विद्यालय के साथ अगर आप लाइब्रेरी में भी पढ़ रहे हैं, अगर आप पुस्तकालय में भी पढ़ रहे हैं तो क्या है, वो भी आपकी औपचारिक शिक्षा के अंतर्गत आता है। जैसा कि अब आप यहाँ पे क्लास में पढ़ रहे हैं, ठीक है, ये क्या है, औपचारिक शिक्षा का एक क्या है, उदाहरण है। और यहाँ पे आप क्या कर रहे हैं, यहाँ पे बच्चे लाइब्रेरी में पढ़ रहे हैं। अगर आप पुस्तकालय में भी अध्ययन कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, तो वो भी आपका औपचारिक शिक्षा के अंतर्गत आएगा। अगर आप प्रयोगशाला में हैं, आप साइंस पर साइंस प्रयोगशाला में हैं, तो वो भी आपका औपचारिक शिक्षा का एक उदाहरण कहलाएगा। ठीक है, बात समझ में आई औपचारिक शिक्षा क्या होती है। कुल मिलाकर के ऐसी शिक्षा जो हमें विद्यालय से मिलती है, जो निश्चित समय पर नियमित रूप से और पूरा एक जिसकी एक निश्चित योजना होती है, तो वह शिक्षा हमारी औपचारिक शिक्षा कहलाती है। कुल मिलाकर के जैसा कि आपने पढ़ा था, संकुचित अर्थ जो होता है वही हमारा औपचारिक शिक्षा है। अनौपचारिक शिक्षा जिसको हम क्या कहते हैं, इनफॉर्मल एजुकेशन कहते हैं। देखिए, अनौपचारिक शिक्षा को अनियमित शिक्षा भी कहा जाता है। दूसरा नाम क्या है, औपचारिक शिक्षा को इंग्लिश में इनफॉर्मल इनफॉर्मल एजुकेशन और अनियमित शिक्षा भी कहते हैं। इस प्रकार की शिक्षा जन्म भर चलती है, या यूं कहें कि जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है अनियमित शिक्षा। इस प्रकार की शिक्षा में विद्यालय या शिक्षक की औपचारिकता नगण्य होती है, ना के बराबर होती है। अनौपचारिक शिक्षा में बालक को हंसते, खाते पीते, काम करते, उठते बैठते आकस्मिक व अनायास ज्ञान प्राप्त होता है। अनौपचारिक शिक्षा का कोई निश्चित योजना नहीं होती, निश्चित समय नहीं होता, निश्चित पाठ्यक्रम नहीं होता, कुछ भी निश्चित नहीं होता है। हमें कहीं से भी कुछ भी ज्ञान मिल जाता है, है ना। मतलब जाने में अनजाने में अचानक से कैसे भी करके हम उठते बैठते खाते पीते नहाते धोते सोते सोते क्या मतलब, ठीक है। तो हर तरीके से हमें ज्ञान प्राप्त होता रहता है। वह हमारी अनौपचारिक शिक्षा होती है जिसके लिए कोई भी प्लान तैयार नहीं होता है। अपने माँ बाप, मित्र, भाई बहन, पड़ोसी, समाज के अन्य व्यक्ति जिनसे भी बालक का परिचय होता है वह सबसे कोई ना कोई ज्ञान की बात ग्रहण करता रहता है। भाई जिनसे भी हम कांटेक्ट में आए, जिनके साथ भी कांटेक्ट में आए, उनसे हमने ज्ञान ग्रहण कर लिया, शिक्षा ग्रहण कर ली। ये क्या था? जिसके लिए हमने कोई प्लान तैयार नहीं किया था, जिसके लिए हमारा कोई सिलेबस निश्चित नहीं था, जिसके लिए हमारा कोई योजना नहीं थी, लेकिन हमें ज्ञान मिल गया। अनौपचारिक शिक्षा में कोई निश्चित योजना, निश्चित सीमा, निश्चित समय नहीं होता है। बच्चे का परिवार, मित्र समूह, पड़ोसी, समाचार पत्र पत्रिकाएं, टीवी, रेडियो, जनसंचार के अन्य साधन, दल, गुट, खेल, ये सभी अनौपचारिक शिक्षा के साधन हैं। बालक क्या करता है? जो बालक होता है वह अपने परिवार से सीखता है। बालक टीवी देख रहा होता है तब भी सीखता है। बालक अपने दोस्तों के साथ खेल रहा होता है तब भी सीखता है। यह जो शिक्षा होती है वह हमारी अनौपचारिक शिक्षा के अंतर्गत आती है। ठीक उसी प्रकार से जो हमारा व्यापक अर्थ था शिक्षा का, वही हमारा क्या है, अनौपचारिक शिक्षा भी है। ठीक है प्यारे दोस्तों, B.Ed first semester classes continue चल रही हैं। ये छोटे-छोटे टॉपिक्स हैं जिनको हम अलग-अलग करके डिस्कस कर रहे हैं। हमारे नोट्स लेने के लिए आप हमें 9628182649 पर मैसेज कर सकते हैं। नोट्स के अलावा आपको बाहर से कुछ भी खरीदने की आवश्यकता नहीं होती है। नोट्स चाहिए तो आप हमें इस नंबर पर मैसेज कीजिए। क्लास कैसे रही कमेंट करके जरूर बताइए। Thank you so much, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में।